क्रांतिकारी जय भीम, क्रांतिकारी जय भीम। उठो मेरे देश के वीर जवानों, उठो, उठो बहुजन समाज के सिपाहियों, खड़े हो जाओ। उठो भीम सैनिकों, उठो। पुकारा है इस देश ने आपको, पुकारा हर एक प्रदेश ने आपको, पुकारा है देश के संविधान ने आपको। भारत बंद करके दिखा दिया, अपनी ताकत का एहसास करा दिया, लेकिन नरेंद्र मोदी जी के ऊपर कोई भरोसा नहीं है। मैंने पहले ही बोला था, मैं फिर बोल रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी दगाबाज हैं। मैं दोबारा बोल रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी धोखेबाज हैं। फिर से बोल रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी झूठे हैं। फिर से बोल रहा हूं, पुनः बात कर रहा हूं, पुनः बोल रहा हूं कि नरेंद्र मोदी जी जुमलेबाज हैं। नरेंद्र मोदी जी जुमला फेंकते हैं। और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये देश के गृह मंत्री माननीय अमित शाह जी बोलते हैं। ये मेरे शब्द नहीं है, ये अमित शाह जी के शब्द हैं। भारतीय जनता पार्टी के सांसद बोलते हैं कि मोदी जी जुमलेबाज है। इतना ही नहीं, ये देश इतना दुखी, इतना तरसता चुका है कि नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री पद से हटाना चाहता है। और एक बात और कह दूं मैं आपको, बीजेपी में भी लोग ये चाहते हैं कि मोदी जी प्रधानमंत्री के पद पर ना रहे, क्योंकि पूरी बीजेपी को बदनाम करने का ठेका मोदी जी ने ले लिया है। मोदी जी पूरी बीजेपी को खा जाएंगे, मोदी जी पूरी भारतीय जनता पार्टी को चबा जाएंगे। मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की किरकिरी हो रही है, संविधान को खत्म किया जा रहा है। विश्व हिंदू परिषद को आदेश दिया गया है कि वे लोग अपने सम्मेलन बुलाएं और जो वर्तमान में कानून है ना, संविधान, उसका विरोध करें। गूगल सर्च कर लेना, न्यूज है, न्यूज है, पल पल की नजर रखा हुआ है आपका भाई Nawab Satpal Tanwar, आपके भैया जी इनके ऊपर। ये आरएसएस के चड्डीधारी लोग, ये लोग देश की आजादी में इनका कोई भी योगदान नहीं रहा है। और आज ये लोग आरक्षण खत्म करने की बात करते हैं, घर से बाहर निकलने की औकात नहीं है ये आरएसएस के लोग, और संविधान खत्म करने की बात करते हैं। संविधान लिखने की इनकी औकात नहीं है, ये संविधान खत्म करने की बात करते हैं। और ये भीमा कोरेगांव के शेर, ये भीम सैनिक, अगर एक बार सुसु भी कर देंगे ना, ये सारे आरएसएस वाले बह जाएंगे और बह के पाकिस्तान चले जाएंगे। अगर हम भीम सैनिक पेशाब भी कर दें तो ये आरएसएस वाले बह जाएंगे हमारे पेशाब में और बह के चले जाएंगे पाकिस्तान, और वहां पर इस इनका होगा इलाज, और वहां पर इनको फिर जो है बढ़िया तरीके से धोया जाएगा, धोया जाएगा, इनको साफ किया जाएगा। देश की आजादी में इनका कोई योगदान नहीं है। इन्होंने माफिया मांगी है, माफिया। इनका हेडगेवार हो या इनका वो माफी वीर हो, ये सारे के सारे देश के गद्दार थे, गद्दार। और इनकी औकात ही आरक्षण को खत्म कर दे, औकात इनकी, इनकी औकात नहीं है। इनकी मां ने इतना दूध नहीं पिलाया जो ये आरक्षण को हाथ भी लगा दे। और भारत के संविधान को खत्म करने की बात तो बहुत दूर की है, भारत के संविधान को तुम उंगली भी टच नहीं कर सकते। और भाई भीम सैनिकों, बहुजन समाज के लोगों, तैयार हो जाओ दिल्ली आने के लिए। अब, अब मैं आपका खुल के आह्वान करता हूं दिल्ली आने के लिए, आपको दिल्ली आना है। और मुझे घटना के बारे में चला, पता चला है, मालूम चला है, बाबूलाल बैरवा जो कि राजस्थान की पुलिस में एम्प्लॉय थे, सिपाही थे, उनको इतना मजबूर कर दिया गया, जाति के नाम पर नौकरी में प्रताड़ित किया गया कि आज वो इस दुनिया में नहीं है। उन्होंने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। और राजस्थान की सरकार, तुम लोग चाहे बीजेपी हो चाहे कोई अन्य हो, तुम लोग दलितों का लगातार शोषण कर रहे हो। पुलिस महकमे में भी हमारे भाई दलित भाई सुरक्षित नहीं, हमारे बैरवे भाई, हमारे मेघवाल भाई सुरक्षित नहीं है। अगर बाबूलाल बैरवा को समय रहते न्याय नहीं दिया गया तो पूरे राजस्थान का जीना हराम कर देगा ये Nawab Satpal Tanwar. पूरे राजस्थान का सांस लेना बंद कर देगा ये Nawab Satpal Tanwar. पूरे राजस्थान में ध्यान रखना, तुम्हारे पैर रखने की जगह नहीं मिलेगी RSS BJP वालों। अगर राजस्थान में तुमने बाबूलाल बैरवा हमारा भाई है, हमारे भाई को अगर तुमने न्याय नहीं दिया ना समय रहते, तो ध्यान रखना तुम्हारा इलाज किया जाएगा और पक्का इलाज किया जाएगा। अब के राजस्थान आऊंगा ना तो इलाज करके जाऊंगा, ये ध्यान रखना। राजस्थान से मुझे बहुत प्यार है, और तुम अगर राजस्थान वाले बैरवा मेघवाल भाइयों को परेशान करोगे, दलित भाइयों को परेशान करोगे, तो तुम्हें छोड़ा नहीं जाएगा, कहीं सक, कहीं तक भी भाग लेना तुम।
तुम अगर अफगानिस्तान पार, तालिबान पार, अगर यूरेशिया भी चले जाओगे ना, वहां से भी RSS BJP वालों तुम्हें घसीट के ले आएगा ये भैया जी नवाब सतपाल तंवर। इसलिए अपनी औकात में रहो। और रही बात आरक्षण की, तो तुम्हारे बाप की औकात नहीं है इतनी तो तुम आरक्षण को खत्म कर सको। और भाई बहुजनों, मेरे भीम सैनिकों, मेरे पिता तुल्य बुजुर्गों, मेरी माताओं बहनों, मेरे युवा साथियों, मेरे युवा भीम सैनिकों, मेरे दोस्तों, भाइयों बहनों, का छिपे हो? क्या खून तुम्हारा उबाल नहीं मार रहा क्या? ये मोदी बोला कि ये आरक्षण को खत्म करेगा। ये मोदी जो है झूठ बोलता है, ये कहता है कि आरक्षण वैसे के वैसे बना रहेगा जैसे पहले था, लेकिन नहीं, ये बोलता है ये आरक्षण को खत्म करेगा। इंटरनली दलित सांसद तुम्हें नहीं बताएंगे, ये दलित आरक्षित सांसद जो है ना बीजेपी के, ये नहीं बताएंगे तुम्हें, मैं बता रहा हूं भाई। बीजेपी वालों आ रहे हैं दिल्ली, तुम्हारी मां ने दूध नहीं पिलाया जो तुम हमें दिल्ली आने से रोक दो। ये सारे बीजेपी वाले मोदी का खाते हैं और मोदी की भी बुराई करते हैं ये, क्योंकि कहते हैं मोदी को प्रधानमंत्री पद से हटाना है, और जब हम बोलते हैं तो इनको बुरा लग जाता है। मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं रहेंगे भाई, खुल के बोलूं मैं। और दुनिया की कोई ऐसी पुलिस नहीं बनी जो भाई हमारे बाबूलाल बैरवा भाई को के साथ अन्याय कर दे। अन्याय हो गया ना उनके साथ, तो दुनिया की ऐसी कोई पुलिस नहीं बनी है जो उनके साथ अन्याय कर दे। उनके बेशक वो हमारे साथ नहीं है, हमारी इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनको न्याय दिलाएंगे हम। ध्यान रखना, न्याय दिलाएंगे, खुल के बोल रहा हूं मैं। और अपने आप को खुद को क्या समझते हो भाई बीजेपी वालों, खुद को समझते क्या हो तुम? शहंशाह हो कहीं के, कहीं के राजा हो, बदमाश हो के, या फिर तुम लोग ऐसा हो भाई तुम्हें सत्ता मिल गई, कुर्सी मिल गई, तुम चौड़े हो गए। ढंग में रही हो, सत्ता में हम भी आवेंगे, और जब सत्ता में आओगे ना तो थारा इलाज भी बांधेंगे और बढ़िया इलाज बांधेंगे। हम सत्ता में नहीं है, जब थारा इलाज बांध रखा सत्ता में आ जाओगे तुम तो बाजे ना आओ, तब अपनी एड़िया में तेल लगा के रगड़ा मारोगे, यूरेशिया पाओगे सारे। सतपाल तंवर नाम है हमारा, कोई छोटी मोटी चीज ना है, नू भी समझ लियो कि हमने नेतागिरी करनी, करनी है। भाई सीधी बात है, नेतागिरी गिरी गई तेल लेने, राजनीति गई तेल लेने, हक और अधिकार की बात में तो दाड़ेंगे। आखिरी सांस तक बोलेगा नवाब सतपाल तंवर हक और अधिकार की बात।
भाई जितने भी बारे सारे भीम सैनिक है ना, वे कम ना है किसी भी रीते भी। जिस दिन भिड़ गए ना भीम सैनिक होते बीजेपी वालों, थारी नानी याद आ जाएगी थारे मोदी जी की भी। इसलिए कहूं हिसाब में रह लो, आरक्षण न मत छेड़ो, संविधान संविधान न मत छेड़ो, कितना गलती कर बैठोगे और गलती पड़ जाएगी तुमने भारी। मेरा निवेदन है भाई, थारे ते हाथ जोड़ के प्यार ते निवेदन करूं, और जो प्यार ते मन ना मानने ना, फिर मार दो रे इलाज भी दूसरा रवे है। बेरा है ना इस बात का, प्यार ते मान गए तो ठीक, और ना सोटा तैयार है भाई फिर।